हेलो एवरीवन, और आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं वायरस की Medicine. मैं डिस्कस करूंगा Chiken Pox और Smallpox, ठीक है। Smallpox और Chiken Pox क्या होता है, वायरस कौन से से होता है और क्या इन्फेक्शन कॉज करता है, सिम्टम्स क्या है और इसकी दवाइयाँ मेनली Medicine से वह फोकस है। ये पहली वीडियो यूट्यूब पर होने वाली जो डिटेल से आपको एक्सप्लेन करूँगा, ठीक है। यूट्यूब पर बहुत सारी वीडियो आप देख सकते हो, पर वहाँ पर आपको Medicine नहीं मिलेगी पर्टिकुलर, एक दो Medicine बताते हैं, मैं बहुत सारी Medicine आपको बताऊंगा, ठीक है। इससे रिलेटेड देखिएगा, मैकेनिज्म भी एक्सप्लेन करूंगा। सबसे पहली चीज़ हम लोग देखने वाले हैं वायरस यानी कि विषाणु का नाम। देखो वायरस का नाम क्या है, Medicine बहुत सारी लेकर आया हूँ गाइस मैं, है ना, इसमें पूरी वीडियो आप लोग देखना। वायरस का जो नाम होता है वर्सिला जोस्टर। सबसे पहला जो वायरस आता है उसका नाम होता है वर्सिला जोस्टर वायरस, ठीक है। और इसमें बहुत इंपॉर्टेंट चीज समझने वाली क्या है कि यह हर्पिस वायरस की परिवार से बिलोंग करता है, ठीक है। हर्पिस वायरस, अब ये हर्पिस क्या होता है गाइस, हर्पिस की एक फैमिली होती है पूरी जिसमें बहुत सारे आते हैं, जैसे Chiken Pox हुआ, Smallpox हुआ। इसमें क्या होता है, स्किन पे ना, अ, पिंपल बनने लगते हैं, दाने दाने पूरे शरीर पे बन जाते हैं, बहुत सीवियर भी हो सकता है, कम भी हो सकता है, स्किन से रिलेटेड डिसीज होती है, ठीक है। तो इसमें वर्सिला जोस्टर एक वायरस होता है, ठीक है। वर्सिला जोस्टर वायरस का नाम होता है, यह हर्पिस वायरस की फैमिली से बिलोंग करता है, ये पॉइंट नोटेड कर लेना आप। Chiken Pox, इससे जो होने वाली बीमारी होती है ना गाइस, उस बीमारी का नाम होता है Chiken Pox. याद रखना बहुत इंपॉर्टेंट है कि वर्सिल गाइस Medicine दवाइयाँ बताऊंगा, घबराइएगा मत, आप वीडियो डिटेल से समझिए इसको, ठीक है। वर्सिला जोस्टर एक वायरस का नाम है, वो कौन सी फैमिली से बिलोंग करता है, वो फैमिली से बिलोंग करता है, वो होती है आपकी हर्पिस वायरस। हर्पिस वायरस के परिवार से ये बिलोंग करता है। अब यहाँ पे नेक्स्ट चीज समझने वाली ये है, कौन सी बीमारी कोज कर रहा है, Chiken Pox. एक Chiken Pox नामक बीमारी होती है जो कि ये कोज करता है। इसमें क्या होता है, Chiken Pox की जब बीमारी कोई व्यक्ति को हो गई तो उसमें क्या-क्या देखने को मिलेगा आपको, पिंपल्स ऑन फेस, आपके जो चेहरे हैं ना, ये डायग्राम आप देख सकते हो यहाँ पे, ये है, यहाँ पे आपको पिंपल्स आपको दिख रहे हैं, चेहरे पे लाल लाल धब्बे, लाल लाल पिंपल्स आपको देखने को मिलेंगे। रैशेस ऑन स्किन, त्वचा पर रैशेस बन जाना, ठीक है। रैशेस मतलब लाल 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 ऐसे स्ट्रेच जैसे बन गए आपके, उसे हम लोग रैशेस कहते हैं, ठीक है। ईचिंग इन बॉडी, आपके शरीर में बहुत ज़्यादा खुजली होना, बहुत ज़्यादा ईचिंग चलना, ठीक है, इससे बहुत ज़्यादा शरीर में ईचिंग या कि खुजली चलती है। और फीवर, आपको बहुत ज़्यादा हाई ग्रेड फीवर इसमें देखने को मिलेगा, कौन से में, Chiken Pox, ठीक है। जल्दी से स्क्रीनशॉट लीजिएगा इस, फिर इसकी दवाइयों के ऊपर बढ़ते हैं हम लोग।
ठीक है गाइस, तो जो Chiken Pox नामक जो बीमारी हो ना, कौन से वायरस से होती है Chiken Pox जो बीमारी होती है हमारे वर्सिला जोस्टर नाम का वायरस होता है, वर्सिला जोस्टर से होती है Chiken Pox बीमारी होती है। और ये जो ये जो वायरस है यह हर्पिस वायरस की परिवार से बिलोंग करता है। आगे बढ़ता हूँ, सबसे पहली जो सबसे फेमस Medicine होती है वो होती है एसिक्लोविर डीटी। डीटी का मतलब होता है डिस्पर्जेबल, यानी कि पानी में जिसको घोला जा सके उसे डिस्पर्जेबल कहते हैं, ठीक है। तो एसिक्लोविर मार्केट में आपको एसिविर 400 डीटी के नाम से मिल जाएगी। एसिविर के नाम से ये बहुत फेमस ब्रांड है मार्केट में आपको एसिविर सिप्ला सिप्ला ना बहुत बड़ा मार्केट है, सिप्ला एक कंपनी का नाम है जो कि दवाइयाँ बनाती है, ठीक है। ये सिप्ला की दवाइयाँ रहती भी बहुत अच्छी है, चीज़ ध्यान रखना। सिप्ला बहुत सारी दवाइयाँ बनाती है और वायरस की तो ज़्यादातर जो दवाइयाँ होती है वो सिप्ला कंपनी द्वारा ही बनाई जाती है। तो जो एसिक्लोविर होता है ना, एसिक्लोविर इसके मैं हमें ड्रग सॉल्ट के नाम ही बताऊंगा, ठीक है। एसिविर 400 सौ एम जी डी टी के नाम से मिलती है। इसके अंदर जो कंपोजिशन जो ड्रग्स पाया जाता है वो एसिक्लोविर डिस्पर्जेबल Tablet, डिस्पर्जेबल का मतलब पानी में जो घुल जाए। अब देखो इसका जरा डोज समझ लो। चिल्ड्रंस, देखो दो तरह से डोज चल रहे थे, ज़्यादातर ये बीमारी ना बच्चों में देखी जाती है, ठीक है। द्वैत मैं ये नहीं बोलता कि बड़ों में नहीं होती है, छोटों में ही होती है, पर मोस्टली जो देखी गई है बीमारी बच्चों में बहुत ज़्यादा देखी जाती है, ठीक है। बच्चों में माता जी माता निकल गई, आप जिसको बोलते हैं माता जी निकल रही, वो यही वायरस का इन्फेक्शन होता है। तो चिल्ड्रंस में हमको ये जो डिस्पर्जेबल Tablet 200 सौ एम जी की गोली दिन में दो बार देनी पड़ती है, सात दिन तक ये गोली चलाई जाती है। जो इसका टाइम ड्यूरेशन होता है वो बहुत स्टूडेंट पूछते हैं सर कितने दिन के लिए देना है, किस बच्चे को नहीं देना है, ये भी पूछते बच्चे, मैं बताऊंगा। चिल्ड्रन बच्चों में 200 सौ एम जी की गोली बीडी, बीडी का अर्थ होता है दिन में दो बार। तो जो एसिक्लोविर डीटी Tablet होती है ना, एसिक्लोविर डीटी Tablet को दिन में दो बार मरीज को दिया जाता है। और एडल्ट यानी बड़े व्यक्ति की बात करूँ तो 400 एम जी की Tablet बीडी, 400 एम जी की Tablet भी मार्केट में मिलती है, ये दिन में दो बार दी जाती है। कभी-कभी बहुत सीवियर होने पर टीडीएस भी Doctor चलाई जाती है। किसी भी दवाई को Doctor के सजेशन के बिना लेना मत गाइज आप लोग, ठीक है। मैं बस आपके नॉलेज को बढ़ाने के लिए बता रहा हूँ कि हाँ इस इस डोज में हम दे सकते हैं, ठीक है। तो चिल्ड्रन बच्चों में 200 सौ एम जी, एडल्ट, ठीक है। ये जो 200 सौ एम जी की Tablet है एसिविर, ये एसिविर 400 एम जी की Tablet, ठीक है, दोनों फॉर्म में अवेलेबल रहती है। जल्दी से आप लोग स्क्रीनशॉट ले लीजिए, फिर मैं यहाँ से आगे बढ़ता हूँ। नेक्स्ट जो दवाई आती है वेला साइक्लोविर। वे देखो जो भी वायरस की दवाइयाँ है ना उसके आखिरी में याद है वीर आता है, ज़्यादातर दवाइयों में वीर आता है, ठीक है। जैसे कि वेलासाइक्लोविर, वेलासाइक्लोविर, ठीक है, नाम मिलते हैं वेलासाइक्लोविर। 500 एम जी की Tablet होती है, बीडी दिन में दो बार दी जाती है। देखो वेलासाइक्लोविर Tablet होती है, वेलासिविर के नाम से मिल जाएगी आपको मार्केट में। वेलासिविर एक बहुत फेमस ब्रांड है, वेलासिविर 500 एम जी Tablet इस तरह की Tablet दिखाई देती है, दिन में दो बार मरीज को दी जाती है, ये चीज़ आप लोग ध्यान रखना। ये भी बहुत ज़्यादा इफेक्टिव Medicine है, इसके Treatment के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है गाइस वेलासाइक्लोविर, आप लोग इसको ध्यान रखना, ठीक है। स्क्रीनशॉट ले लीजिए आप लोग इसका, फिर मैं यहाँ से आगे बढ़ूंगा, ठीक है। वेलासाइक्लोविर Antiviral medicine होती है, ठीक है, जैसे एंटीबायोटिक होती है उसी प्रकार से ये Antiviral medicine है। नेक्स्ट आती है हमारी फेमासाइक्लोविर। अब आया लास्ट में वीर, जो वीर शब्द आता है, वीर शब्द हमेशा किसमें आता है, वीर शब्द का इस्तेमाल वायरस की Medicine में करते हैं। फेमासाइक्लोविर, अभी जो फेमासाइक्लोविर है ना, ये गाइस मार्केट में आपको मिल जाएगी हर्पिनिल, हर्पिनिल क्योंकि हर्पिस वायरस, ठीक है, Chiken Pox क्या है, हर्पिस वायरस होता है, ठीक है, हर्पिस वायरस के परिवार का सदस्य वो, ठीक है, है तो वायरस पर उसके परिवार का सदस्य। हर्पिनिल एफ के नाम से मिलेगी गाइस, ये 250 एम जी की ये Tablet होती है, फेमासाइक्लोविर Tablet होती है, 10 Tablet का यह पत्ता आता है। 250 एम जी बी डी। देखो हमेशा कोई भी दवाई लेते हैं लोअर डोज से स्टार्ट करना है, फिर उसका डोज हमको धीरे धीरे इंक्रीज करना होता है, ये चीज़ आप लोग ध्यान रखना। तो 250 एम जी की गोली दिन में दो बार 7 दिनों तक, 4 7 डेज, 7 दिनों तक हम लोग इस दवाई को देते हैं। ज़्यादा इन्फेक्शन है, यदि आपको बहुत ज़्यादा इन्फेक्शन दिख रहा है तो 500 एम जी की गोली आप दिन में दो बार दे सकते हो मरीज को, ठीक है, ये चीज़ ध्यान रखना। फेमासाइक्लोविर के, अ, जो इसके अंदर ड्रग सोल्ट होता है, जो कंपोजिशन होता है ड्रग सोल्ट के नाम है फेमासाइक्लोविर, कंपनी चाहे चेंज होगी पर फेमासाइक्लोविर चेंज नहीं होगा, ठीक है। हर्पिनिल के नाम से हर्पिनिल एफ 250 एम जी की गोली है, 500 एम जी की गोली भी आती है। स्क्रीनशॉट ले लो जल्दी से, फिर मैं यहाँ से आगे बढ़ता हूँ। नेक्स्ट जो हमारी Medicine आती है गेनासाइक्लोविर। गाइस ये ना दवाइयाँ ना बहुत इंपॉर्टेंट है जो मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है, ये चीज़ ध्यान रखना। गेनासाइक्लोविर, गेनासाइक्लोविर भी बहुत इफेक्टिव Medicine है Chiken Pox के लिए, ठीक है। 500 एम जी की Tablet Q twelve H, Q twelve का मतलब भी वही होता है गाइस, हर 12 घंटे में एक बार इस दवाई को देना होता है, यानी कि दिन में बीडी दिन में दो बार, एक सुबह एक शाम, ठीक है। क्यू ट्वेल्व एच हर 12 घंटे में दी जाती है ये। और ये जो इंजेक्शन, ये इंजेक्शन फॉर्म में है, सॉरी ये इंजेक्शन फॉर्म में गेनासाइक्लोविर, अगर पेशेंट की कंडीशन ज़्यादा बिगड़ गई, यदि पेशेंट को बहुत ज़्यादा सीवियर इन्फेक्शन हो गया, ठीक है, तो सीवियर इन्फेक्शन की कंडीशन में हम लोग यूज़ करते हैं इंजेक्टेड फॉर्म को, ठीक है। तो 500 एम जी का इंजेक्शन होता है गेनासाइक्लोविर, साइटोमेविर के नाम से ये मार्केट में अवेलेबल होता है, साइटोमेविर, ठीक है, ये फेमस ब्रांड होती है साइटोमेविर, ठीक है, गेनासाइक्लोविर फॉर इंजेक्शन यूएसपी, ठीक है, ये चीज़ ध्यान रखना।
साइटोमेविर के नाम से मिलता है। स्क्रीनशॉट लो जल्दी, फिर आगे बढ़ता हूँ नेक्स्ट Medicine पे। तो गाइज ये कुछ Antiviral medicine हुई है, ठीक है। अब हम इसका सिम्टमेटिक Treatment भी करते हैं। अब आप बोलोगे सर सिम्टमेटिक Treatment क्या करोगे, यानी कि जो मरीज है, आप एक मिनट प्लीज़ वीडियो को स्किप मत करना, आप मेरी बात को सुनिएगा। जैसे कि कोई मरीज है, उसको, अ, Chiken Pox हुआ, Chiken Pox होने के साथ साथ कुछ सिम्टम्स भी आते हैं। जैसे बच्चा है, बेचारे को बहुत ज़्यादा बुखार आ रहा है, तो अब बुखार थोड़ी ना कम करेगी Antiviral medicine. फीवर कम करने के लिए तो एंटीबायोटिक Medicine देनी पड़ेगी जो फीवर को कम करती है। तो हमें सिम्टमेटिक Treatment भी करना पड़ेगा। जैसे कि कोई मरीज है, उसको पूरी बॉडी पे Chiken Pox हुआ है, उसको उल्टियाँ भी हो रही है, ठीक है। कोई भी मरीज आता है, कोई एक दिक्कत तो नहीं बताता, मैं आपको प्रिस्क्रिप्शन भी बताऊंगा, ठीक है। कोई पेशेंट आया, उसको क्या हुआ, Chiken Pox हुआ, और वो बच वो बोल रहा है कि सर मेरे को तो उल्टियाँ भी हो रही है, बुखार उसको बहुत ज़्यादा तेज है, ठीक है, वोमिटिंग भी होती है और उसको बहुत ज़्यादा फीवर होता है। तो हमको उसको उल्टियों के लिए दवाई देनी पड़ेगी, दूसरी उसको हमें बुखार के लिए देनी पड़ेगी, और तीसरी हमें उसको जो वायरस इन्फेक्शन हुआ उसको ठीक, इसी इसीलिए तो जो Doctor रहते हैं बहुत सारे तरह की Medicine लिखते हैं, तो वो अलग अलग काम करती है। अब तक हमने देखी Antiviral medicine क्या क्या होती है, अब हम सिम्टोमेटिक Treatment पे बढ़ते हैं। अब देखो एक लोशन आता है कैलामाइन लोशन, ये बहुत अमृत समान लोशन है गाइस, ठीक है। यदि बॉडी पे स्किन पे कोई रैशेस हो गए हो, मैंने बोला था ना आपको जब, अ, Chiken Pox होगा तो रैशेस भी बनेंगे, तो उस रैशेस पे पूरी बॉडी पे हमको इसको अप्लाई करना होता है। कैलामाइन लोशन बहुत इफेक्टिव है, कैलामाइन लोशन से बहुत जल्दी, अ, रिलीफ मिलता है, शरीर में खुजली नहीं चलती है, ईचिंग में आराम मिलता है, जो रेशेज हमें लाल लाल बने हैं वो रेशेज बहुत जल्दी ठीक होते हैं, ठीक है। तो ये कुछ चीज़ें हैं, आप ध्यान रखना पड़ेगी आपको। कैलामाइन लोशन के नाम से मार्केट में मिलता है, ठीक है। कैलामाइन लोशन आप बोलोगे मार्केट में मिल जाएगा, बहुत सारी ब्रांड आती है, ब्रांड अलग हो सकती है, कैलामाइन लोशन एक ही होगा। बीडी दिन में दो बार या तीन बार इस दवाई को शरीर पे लगाया जाता है, लिक्विड फॉर्म में आता है, ठीक है। इससे बहुत जल्दी आराम मिलता है, रेशेस नहीं होंगे, ईचिंग नहीं चलेगी, खुजली नहीं चलेगी। स्क्रीनशॉट लो, फिर आगे बढ़ता हूँ। नेक्स्ट, अब देखो बच्चों में ना ये एलर्जेटिक इन्फेक्शन भी हो जाता है साथ में, तो बच्चों में एलर्जी यदि दिखाई देगी तो हम क्या करेंगे, उसमें लीवोसिट्राजिन देते हैं, ठीक है। बच्चों की बात कर रहा हूँ, बच्चों में हम लोग को इन्फेक्शन देखने को मिलता है तो हमको लीवोसिट्राजिन जो Tablet, सॉरी, सिरप फॉर्म में आती है, ये सिरप हमको बच्चों के अंदर लीवोसिट्राजिन चलाना चाहिए, इससे, अ, उसकी जो एलर्जी हो रही है वो भी ठीक होगी, ठीक है। S O S, S O S का मतलब होता है आवश्यकता हो तो, यदि ज़रूरत हो तो ही देना है। 2.5 एम एल बीडी दिन में दो बार दी जाती है बच्चों को। बच्चों का डोज है थोड़ा केजी के अकॉर्डिंग भी कैलकुलेट करते हैं, बट मैंने आपको डायरेक्टली बता दिया 2.5 एम एल आफ्टर 6 मंथ के बाद ही इस दवाई का इस्तेमाल किया जाता है, 6 महीने के पहले इस दवाई को नहीं देना चाहिए, ये आप ध्यान रखना। लेवोसेट्राजिन 2.5 एम एल बीडी एक बच्चे को दिया जाता है सामान्य वजन वाले। लीवोसेट्राजिन की Tablet या बच्चों में एलर्जी या स्किन में हो तो, यदि एलर्जी को स्किन में हो तो उसको बहुत जल्दी रिकवर करती है। स्क्रीनशॉट लो, फिर आगे बढ़ता हूँ।
नेक्स्ट जो हमारा था मेफेनेमिक एसिड। गाइज जो ये होता है इसमें बहुत ज़्यादा बुखार आता है, ठीक है। प्लीज़ वीडियो स्किप मत करना, मैं बहुत डिटेल से जानकारी आपको देने वाला हूँ, ठीक है ना। देखो mefenamic acid, mefenamic acid paracetamol से ज़्यादा इफेक्टिव होता है बच्चों में, ये आप लोग ध्यान रखना। यदि बच्चों को बहुत ज़्यादा फीवर हो, बुखार कम हो ही नहीं रहो, तो उस कंडीशन में हम लोग को mefenamic acid Meftal P, Meftal P के नाम से मार्केट में अवेलेबल होती है। मेफ्टाल पी सिक्स, छः, साठ एम जी के, अ, जो सिरप होती है ये यूज़ करते हैं। चार एम एल बी डी दिन में दो बार इसको दिया जाता है, ये चीज़ आप रखना। और कभी-कभी इसको टी डी एस भी Doctor के सजेशन से ही चलती है, टी डी एस भी इसको देते हैं, दिन में तीन बार भी दिया जाता है। इससे बहुत जल्दी बुखार में आराम लगता है, ठीक है गाइज। स्क्रीनशॉट लो। अब देखो एंटीबायोटिक भी देते हैं गाइस, ठीक है, साथ में एंटीबायोटिक भी दी जाती है बच्चों को। एक Antiviral medicine दे दी, एक एंटीबायोटिक दे दी, साथ में मेफेनेमिक एसिड दे दिया, और हमने उसको, मैं प्रिस्क्रिप्शन बताने वाला हूँ। पहले एमोक्सिसिलिन देख लो, एमोक्सिसिलिन भी देते कभी-कभी बैक्टीरियल इन्फेक्शन से भी वो, अ, पिंपल वगैरह देखने को मिल सकता है। पोटेशियम क्लेविलेट, पोटेशियम क्लेविलेट भी होता है, ठीक है, वो भी साथ में। देखो मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि Chiken Pox की बीमारी कोई बैक्टीरिया करता है, ये कभी मत समझना। मैं तो ये कहना चाहता हूँ कि जब Chiken Pox होता है तब हमारी इम्यूनिटी बहुत कम हो जाती है गाइस, और इम्यूनिटी यदि कम होगी तो बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो जाएगा, कोई सड़ा फड़ा जो दो, दो चार बैक्टीरिया वो भी हमें इन्फेक्शन कॉज करने लगेंगे, जिससे हमें फीवर आएगा। उस अवस्था में हम लोग को एमोक्सिसिलिन भी दी जाती है। ये मतलब मत समझना कि एमोक्सिसिलिन वायरस को मारेगी, ठीक है, ऐसा नहीं है। पोटेशियम क्लेविलेट होता है, चार एम एल बी डी दिन में दो बार इस Tablet, अ, जो सिरप होती है बच्चों की देते हैं, बच्चों में देते हैं। अगर, अ, एडल्ट व्यक्ति है तो उसमें एमोक्सिलिन क्लेविलेट का कैप्सूल आता है, वो दे सकते हैं। अब देखो प्रेस-, इसका स्क्रीनशॉट लो, फिर मैं प्रिस्क्रिप्शन बताता हूँ। अब चिल्ड्रन, बच्चों में यदि आपको देखने को मिला तो आप उसको क्या-क्या दवाई दोगे? भैया एसिक्लोविर डीटी दे दो, कोई भी एक एंटी एंटीवायरल medicine दे दो, ठीक है। जैसे मैंने यहाँ पे दी है एसिक्लोविर डीटी, दो सौ एम जी की गोली है, बच्चों में दे रहा हूँ। दो सौ एम जी की गोली पानी में घोलकर बच्चों को दो टाइम देना है। साथ में मैंने लिवोसिट्राजिन दे दी, बच-, उनको बोल दिया भैया ज़रूरत लगे तो देना, जिसे रेशेस हो रहे हो, स्किन में इन्फेक्शन हो रहा हो, एलर्जी कोई दिखाई दे रही हो तो देना है। यदि बच्चों को S O S mefenamic acid बुखार आता ही है, बोल दो भैया दो टाइम पाँच दिन के लिए देना है आपको, सुबह और शाम, नॉर्मल बुखार। यदि ज़्यादा बुखार आता है तो तीन टाइम आप इसको दे सकते हो, चार एम एल के समथिंग बी डी दिन में दो बार देते हैं। ज़्यादा दिक्कत हो तो टी डी एस दिन में तीन बार दे दो इसको। एमोक्सिसिलिन कंपलसरी देना होता है, ठीक है, ताकि बच्चे को कोई बैक्टीरियल इन्फेक्शन ना चिपके इम्यूनिटी वीक की वजह से। चार एम एल बी डी, चार एम एल दो दिन में दो बार इसको दिया जाता है, ध्यान, ध्यान रखना है आपसे। स्क्रीनशॉट लो, ये प्रिस्क्रिप्शन है। अब एडल्ट का प्रिस्क्रिप्शन देखो, एसिक्लोविर डीटी, अब एसिक्लोविर की जगह वेलामाइसिन भी दे सकता हूँ, और भी बहुत सारी Tablet जो मैंने बताई है उनमें से कोई भी एक एंटीवायरल Medicine में दे सकता हूँ। और क्लेवम Tablet 625 एम जी की एमोक्सिलिन Tablet आती है, वो साथ में दे दो। अगर उल्टी हो रही है तो ऑनडेम दे दो, ऑनडेम Tablet इंजेक्शन फॉर्म भी दे सकते हैं। पैरासीटामोल Tablet 500 सौ एम जी पैरासीटामोल Tablet देना चाहिए, और आईवी फॉर्म भी लगाते हैं यदि ज़्यादा फीवर हो तो। अब कैलामाइन लोशन बड़े एडल्ट व्यक्ति में यदि बहुत ज़्यादा स्किन रैशेज दिख रहे हो तो कैलामाइन लोशन लगा दो, उल्टियाँ हो रही हो तो वो तो सिम्टमेटिक Treatment तो करना ही है गाइज आपको, पर साथ में आप उसको एंटीवायरल एक Medicine देना पड़ता है। स्क्रीनशॉट लो जरा, फिर मैं आगे बढ़ता हूँ। अब दूसरा जो वायरस आता है वो हमारा होता है Smallpox का वायरस। अभी हमने Chiken Pox पढ़ा है, अब मैं Smallpox बताता हूँ। Smallpox का वायरस जो उसका नाम होता है वेरियोला वायरस, ठीक है। वेरियोला वायरस के नाम से जाना जाता है। वेरियोला वायरस जो है Smallpox की बीमारी कोज करता है। ये थोड़ी सीवियर रहती है, इसमें बहुत ज़्यादा पिंपल आपको देखने को मिलते हैं, इस साइज भी थोड़ी सी बड़ी होती है इनकी, ठीक है। या हर्पिस, अब देखो Chiken Pox था वो भी हर्पिस वायरस के परिवार का एक बच्चा था, ये भी हर्पिस वायरस परिवार का ही बच्चा है। तो इसमें जितनी भी दवाइयाँ हमने Chiken Pox में दी थी वो सारी इसमें भी दे सकते हैं, क्योंकि हर्पिस वायरस है, इसके मॉर्फोलॉजी में ज़्यादा चेंजेस नहीं होता है। सिम्टम रेड स्पॉट, लाल धब्बे आपको देखने को मिलेंगे, हाई फीवर, बहुत ज़्यादा बुखार आएगा, वोमिटिंग, मरीज को उल्टियाँ भी हो सकती है, बच्चों में ज़्यादा देखने को मिलती है, ठीक है। सॉरी, स्किन रैशेस, वही स्किन में, स्किन त्वचा का लाल हो जाना, ऐसे धागे जैसे लाल लाल रैशेस बन जाना, ठीक है। स्क्रीनशॉट लो फिर इसकी दवाई। मैंने फिर बोला है हर्पिस वायरस का परिवार का ही बच्चा है ये दोनों, Chiken Pox और Smallpox हर्पिस वायरस के बच्चे हैं ये, ठीक है, उस फैमिली से बिलोंग करते। तो मैं आगे बढ़ता हूँ। अब देखो Treatment सेम बात है, एसिक्लोविर डीटी इसमें दे सकते, इफेक्टिव Medicine है, मार्केट में एसिविर के नाम से बच्चों में देनी है 200 सौ एम जी, जो अभी मैंने बताई है सेम Medicine है, 200 सौ एम जी बी डी, चार सौ एम जी बी डी बड़े लोगों में देनी है। दूसरी Medicine मैंने वेलामाइसिन, वेला वेला साइक्लोविर बताई है। वेला साइक्लोविर जो होती है, वेला साइक्लोविर जो Medicine है पाँच सौ एम जी बी डी दिन में दो बार दी जाती है, ठीक है। नेक्स्ट जो Medicine बताई थी फेमासाइक्लोविर, ये अभी बता चुका हूँ इसमें पहले, दोनों इन्फेक्शन में सेम Antiviral medicine चलेगी, नो एनी चेंजेस, ठीक है। फेमासाइक्लोविर भी देते, 250 एम जी की भी आती है और ये 500 एम जी की भी आती है, हर्पिनिल के नाम से मार्केट में मिलती है। गेनासाइक्लोविर भी आती है, गेनासाइक्लोविर इंजेक्शन फॉर्म होता है, जब सीवियर कंडीशन बन जाए तब इसको दिया जाता है, 500 एम जी टी डी एस भी देते हैं, इसे ध्यान रखना। Thank you for watching your Indian medical lecture guys. और भी वीडियो देखने के लिए तब तक ही आप स्क्रीन पे जो वीडियो आ रही है ये जाके देखिए, तब तक मैं और वीडियो आप लोग के लिए अपलोड कर दूंगा।